Hello and welcome to my channel. Friends, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप अच्छे होंगे। आप सभी को गणेश उत्सव की हार्दिक शुभकामनाएँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बप्पा का फेवरेट प्रिय भोग मोदक बनाने की रेसिपी। इससे पहले मैंने आपके साथ सूजी के मोदक, बादाम के मोदक की रेसिपी शेयर की है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आटे से बनने वाले मोदक की रेसिपी। बिना किसी देरी के अपना वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपसे निवेदन है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। सबसे पहले मैंने यहाँ लिए कढ़ाई जिसमें हम ऐड करेंगे घी। अगर चम्मच से देखेंगे तो ये चम्मच चार जो छोटे हम नॉर्मल चाय, चावल या दाल खाते हैं, ये वही चम्मच है। चार चम्मच यहाँ घी मैंने ऐड किया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आटा जो दो कप है। वज़न से देखेंगे तो ये 300 ग्राम के आसपास हमारा आटा है। जितनी हमारा आटा होता है बस उतनी हमें चीनी इसमें ऐड करनी होती है। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रख के इसे भूनना है, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है, वरना हमारे इसका जो आटा है उसका कलर तो चेंज हो जाएगा लेकिन जो टेस्ट आना चाहिए वो नहीं आएगा। इसलिए आपको बिल्कुल पेशेंस के साथ ये काम करना है। धीरे धीरे भूनिए ताकि अच्छी खुशबू भी आए। लगना चाहिए, सबको पता होना चाहिए। जब हम किचन में ये काम करें तो सबको पता होना चाहिए कि आज बप्पा के लिए मोदक बन रहे हैं। अब मैंने एक गैस पे रखी है कढ़ाई जिसमें मैंने ऐड किए दो छोटे चम्मच घी। अब इसमें डालेंगे हम नारियल का बूरा। ये नॉर्मली आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएगा। आधा कप ये मोद ये है नारियल का बूरा। अगर आप नहीं डालना चाहे तो स्किप कर सकते हैं। अगर आप डालना चाहें, नॉर्मल आपके पास न वो नारियल है तो आप उसे भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं इसमें। यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप मलाई और आधा कप दूध है। टोटल हमें एक कप यहाँ पे दूध चाहिए, आधा मैं बाद में ऐड करूँगी। अब मैंने यहाँ पे ऐड किए चीनी। चीनी चलाने के बाद इसमें बहुत ज़्यादा ऐसे लिक्विड हो जाएगा जैसे चीनी हमारी मेल्ट होगी। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा दूध, मुझे कम लग रहा है इसलिए मैं वापस से इसमें दूध डाल रही हूँ। आधा कप ये आधा कप ये, टोटल हो गए एक कप और चार चम्मच इसमें मलाई। अगर आपके पास मलाई ज़्यादा है तो जब आप नारियल को भूने घी में तो घी का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि जब ये इसमें ऐड करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा घी रिड्यूस करता है ये। इस आटे वाले में हम इसे मिला लेंगे इसी तरीके से। ये काम आपको बहुत ध्यान से करना है, सावधानी के साथ करना है, नहीं तो हमारे नीचे जो छींटे <laughs> उछलेंगे ना आपके हाथ जल जाएंगे। आप कढ़ाई को गैस से नीचे रख के भी इस काम को कर सकते हैं। अच्छे से भुनने के बाद आप देख सकते हैं किस तरीके से ये हो चुका है।
बस इसी तरीके का हमें चाहिए, इससे ज़्यादा ड्राई नहीं चाहिए, वरना हमारे जो मोदक है वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे। बस अब आपको क्या करना है, इसे ठंडे होने का इंतज़ार करना है और अच्छे से मिलाते हुए जाना है। मिलाने से होगा ये कि अगर कुछ लम्स रह गए हैं या अच्छे से जो मेल्ट नहीं हुआ है कुछ भी इसमें, वो अच्छे से मिक्स हो जाता है। अब मैं इसे मोल्ड से नहीं बना रही हूँ। अगर आपके पास मोल्ड है तो आप उसके साथ बनाएं, मोल्ड के साथ, ताकि आपका जो काम है मिनटों का वो सेकंडों में हो जाएगा, फटाफट से बन के तैयार हो जाएंगे बिना किसी देरी के। तो फ्रेंड्स, आप इसी तरीके बनाइए। अब मैं इस पर चाकू से कट के निशान लगाऊंगी, आप देख सकते हैं इस तरीके से, ताकि और आप चाहे जैसे ड्राई फ्रूट के साथ इसे डेकोरेट कीजिए या फिर आप इस पर वर्क लगा लीजिए, जैसा आपकी इच्छा हो, जैसे आप बापा को खिलाना चाहे वैसे भोग बना के खिलाइए। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आएगी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, जय श्री कृष्णा, राधे राधे।